Very very welcome to all. साथियों, जीएस के इस वीडियो में आप सभी का पुनः स्वागत करता हूं। तो आज का टॉप एमसीक्यू क्विज इंडियन हिस्ट्री से संबंधित है और चैप्टर है हड़प्पा सभ्यता या सिंधु घाटी की सभ्यता। तो इससे रिलेटेड 15 क्विज के रूप में क्वेश्चन, एमसीक्यू के रूप में क्वेश्चन आपके सामने रेडी है। तो सबसे पहला प्रश्न, और आप इसका आंसर देने का प्रयास करेंगे। मेरे आंसर देने से पहले, मोहनजोदड़ो में सबसे बड़ा भवन कौन सा है? मोहनजोदड़ो जो कि हड़प्पा का एक स्थल था, यहाँ का सबसे बड़ा भवन कौन सा है? इसका सबसे बड़ा भवन क्या है? आप राइट आंसर सोचें। इसका राइट आंसर है धन्यागार, या कहीं कहीं इसको अन्नागार भी मिलेगा, तो आपको कंफ्यूज नहीं होना। धन्यागार या अन्नागार एक ही है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, अगला ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन, अगला एमसीक्यू, सिंधु घाटी सभ्यता की प्रमुख विशेषता क्या थी? सिंधु घाटी सभ्यता की सबसे प्रमुख विशेषता पूछा जा रहा है, तो सिंधु घाटी की सबसे प्रमुख विशेषता थी सोचियो, इसका राइट आंसर पहला होगा नगर सभ्यता। यह एक नगरीय सभ्यता थी, यही इस सभ्यता के सबसे प्रमुख विशेषता थी। नेक्स्ट, सिंधु घाटी सभ्यता का पतन पतनगर पतन नगर बंदरगाह कौन सा है? यानी बंदरगाह शहर कौन सा है? तो लोथल। सिंधु घाटी सभ्यता का पतन नगर या बंदरगाह कौन सा है? तो लोथल। लोथल बंदरगाह शहर था जो कि गुजरात में स्थित था। निम्नलिखित विद्वानों में से हड़प्पा सभ्यता का सर्वप्रथम खोजकर्ता कौन था? हड़प्पा सभ्यता का सबसे पहले खोज किसने किया था निम्नलिखित में से? तो इसका राइट आंसर होगा दयाराम साहनी। हड़प्पा सभ्यता का सबसे पहले खोज दयाराम साहनी ने किया था। तो राइट आंसर डी होगा इसका। नेक्स्ट है, निम्नलिखित में से किस द्रव्य का उपयोग हड़प्पा काल की मुद्राओं के निर्माण के रूप में मुख्य रूप से किया गया था? हड़प्पा काल की मुद्रा यानी मोहर, मुद्रा में सबसे मोहर पूछा जा रहा है, मोहर के निर्माण में मुख्य रूप से किया गया था। किसका प्रयोग किया गया था? तो जो मोहरें होती थी वो टेराकोटा का, वही मुद्रा के रूप में प्रयोग किया जाता था मोहरों को, तो टेराकोटा के बने होते थे। नेक्स्ट क्वेश्चन, निम्नलिखित में से कौन हड़प्पा संस्कृति के अध्ययन के साथ संबंध नहीं है? इनमें से कौन हड़प्पा संस्कृति के अध्ययन के साथ संबंध नहीं थे? यानी चार्ल्स मेसन हड़प्पा सभ्यता के खोज से संबंधित थे, कनिंघम ये भी थे और व्हीलर भी थे, इन्होंने बहुत सारे सिद्धांत भी दिए पतन को लेकर। लेकिन पी एस वत्स का कहीं हम लोग नाम नहीं सुनते हैं, हड़प्पा सभ्यता के संबंधित किसी भी तथ्य में इनका नाम नहीं आता है। इन्होंने हड़प्पा संस्कृति के अध्ययन के संबंध में इसका कोई योगदान नहीं रहा है, इसलिए इसका right answer P S Vats ही होगा, जबकि ये तीनों हड़प्पा सभ्यता से संबंधित रहे हैं।
नेक्स्ट, हड़प्पा सभ्यता, हड़प्पा की सभ्यता किस युग की थी? हड़प्पा सभ्यता किस युग की थी? तो हम लोग जानते हैं हड़प्पा सभ्यता के लोग सबसे ज़्यादा कांसा का प्रयोग करते थे, इसीलिए इसे कांस्य युगीन सभ्यता कहते थे। हड़प्पा सभ्यता के, हड़प्पा सभ्यता किस युग की थी? तो कांस्य युग की। नेक्स्ट, हड़प्पावासी किस वस्तु के उत्पादन में अग्रणी थी? हड़प्पावासी किस वस्तु के उत्पादन में अग्रणी थे? मतलब सबसे आगे किस वस्तु के उत्पादन में थे? तो कपास। इसलिए यूनानी इसको क्या कहते हैं? सिंडन। यूनानी इसीलिए हड़प्पा वासियों को सिंडन कहते थे, सिंडन। ये कपास के उत्पादन में अग्रणी थे। नेक्स्ट है, हड़प्पा के निवासी थे। हड़प्पा के निवासी कैसे थे? ग्रामीण थे, शहरी थे, यायावर थे, जनजातीय थे। हम लोग पहले भी देखे हड़प्पा के सबसे विशेषता थी कि यहाँ शहरी सभ्यता थी। तो हड़प्पा के वहाँ निवासी क्या थे? शहरी लोग थे, शहरी थे। सिंधु घाटी की सभ्यता के लोगों का मुख्य व्यवसाय क्या था? सिंधु घाटी सभ्यता के लोगों का मुख्य व्यवसाय क्या था? मुख्य व्यवसाय कृषि था। सिंधु घाटी सभ्यता के लोगों का मुख्य जो व्यवसाय था वो कृषि, वो कृषि पर ही निर्भर थे। अगला है, हड़प्पा किस नदी के किनारे पर स्थित था? हड़प्पा किस नदी के किनारे पर स्थित था? तो इसके साथ ही मैं कहना चाहूँगा हड़प्पा सभ्यता के सभी स्थलों के बारे में आप याद करेंगे और याद कर लेंगे कौन सा स्थल किस नदी के किनारे था। यहाँ पर हड़प्पा रावी नदी के किनारे था। मोहनजोदड़ो पूछेगा तो वो सिंधु नदी के किनारे था। तो इसी प्रकार वो सारे स्थलों के बारे में याद कर लेना है कौन सा शहर किस नदी के किनारे था, ये इस प्रकार के प्रश्न पूछे जाते हैं। तो यहाँ पे हड़प्पा रावी, हड़प्पा रावी नदी। नेक्स्ट, सिंधी में मोहनजोदड़ो का क्या अर्थ होता है? मोहनजोदड़ो जो शब्द है इसका सिंधी भाषा में क्या अर्थ होता है? इसका सिंधी भाषा में अर्थ होता है मृतकों का टीला। मोहनजोदड़ो का सिंधी भाषा में अर्थ होता है मृतकों का टीला। इसका आंसर ये वाला हो जाएगा। किस जिले में मोहनजोदड़ो स्थित है? आपको सबसे पहला कि मोहनजोदड़ो अभी पाकिस्तान में है, तो पाकिस्तान के सिंध प्रांत, पाकिस्तान के सिंध प्रांत के किस जिले में है? पाकिस्तान के सिंध प्रांत के लरकाना जिले में है। पाकिस्तान के सिंध प्रांत के लरकाना जिला में मोहनजोदड़ो का जो क्षेत्र था स्थित है। नेक्स्ट, किस स्थान पर हड़प्पन समय के रथ की एक प्रतिमा मिली है? किस स्थल से रथ की एक प्रतिमा मिली है? यानी हड़प्पा के किस स्थल से रथ की एक प्रतिमा मिली है? तांबे के रथ मिला है दैमाबाद से। इसका राइट आंसर दैमाबाद होगा।
नेक्स्ट है, निम्नलिखित में से वह दस्तकारी कौन सी है जो आर्यों द्वारा व्यवहार में नहीं लाई गई? आर्य जब भारत आए उन्होंने कौन सी दस्तकारी व्यवहार में नहीं लाई? तो लुहार या लुहारगिरी, क्योंकि वो जब आए उसमें लोहे का यहाँ पे प्रचलन नहीं था, तो लुहारगिरी इसका राइट आंसर होगा। तो ये थे टॉप जीके हड़प्पा सभ्यता या जिसको सिंधु घाटी सभ्यता कहते हैं उससे संबंधित। उम्मीद करता हूँ ये आपके लिए काफ़ी फायदेमंद रहेगा। Thank you for connecting with Exam Fighter No 1। और इसी प्रकार आपको और भी महत्वपूर्ण वीडियो मिलते रहता है इस चैनल पे, और आप जीएस की तैयारी, यूजीसी नेट, जेआरएफ की तैयारी इस चैनल के माध्यम से कर सकते हैं। करंट अफेयर्स की तैयारी भी इस चैनल के माध्यम से कर सकते हैं। और, और आप ऐसे चाहते हैं कि हमें रोज़ वीडियो मिले तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें एंड शेयर करें। Thank you for watching Exam Fighter No 1 and connecting with me. धन्यवाद।